नमस्कार दोस्तों काफी गर्व के पल आप यहाँ पे देखें सुखबी ढंडा सर को प्रेश्मा बफलो के साथ मान सम्मान जो है वो आज मिल रहा है यहां से और काफी अच्छा दूद है वो इसने 29 किलो 327 ग्राम है वो दर्ज कराया तो काफी सारे हमारे गंड मानने गंड अथी थी आए हैं साथ में ओंबिर सर आप देखें पंजाब से आए हैं हमारे बड़े बुजर्ग हैं वहाँ पे और इधर राजेंदर सर हैं काफी लोग हैं तो काफी अच्छा दूद इसने रिकोर्ड कराया तीन से तीन समय की जो लाइव मिलकिंग है वो चल रही थी नर अच्छी तरीके से इन्होंने संभाला और उमीद करते हैं आगे चल करके भी काफी बेटर जो परफॉम है वो करेंगी तो दोश अब जान लेते हैं नमस्कार सुखबीर सर कैसे हो जी क्या कुछ कहेंगे सर एकबर भी कहना तो चलो मैं इसने अच्छा परदसन किया कोई और आगे भी करेंगे देखो 3213 तो इसने डियाफे में इतलवाया था और 380 इसका एंडीडीपी में भी है लेकिन कोशिश कुछ अच्छा करने की थी पहले करने में कोई फायदा नी वाई एक बार छे ट्राई करेंगे फिर ट्राई करेंगे प्रेगनेट है बैस लेकिन फेर यह पीछले बार जाद है कम परेगी अर बार जुरूरी नहीं बहुत बढ़ा है एक बाद माना हम 5 ब्यांतों के लगा तार 5 ब्यांता में 4 ब्यांता में 30 प्लस दूद इस बैस ने जी पहला ब्यांत में चलो नहीं करा तो आज यह क्या प्लान है फिर दूबार से मिलकिंग आएगी हटके कोशिस रहेगी पुरिवाई जी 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 तो हमारे बुज़ुर्ग ताउजी है नमस्कार ताउजी क्या से हो जी तो कहां से आए हो अब पांडवान से क्या कहेंगे दूद आपने देखा बहुत अच्छी तो हिमत इनको नहीं आड़नी चाहिए है ना बहुत बढ़ी है जी जी सरदार जी है नमस्कार सरदार जी क्या कुछ कहेंगे सर प्लीज बताएं कहने को क्या है जी इसमें कोई कहने की बात नहीं है क्योंकि ये पांच ब्यांत होगे इसको दूद देतेगो ठीक है और हमारे को देखते हो जो नैशनल वाल्ड की बैंसे में ये आ रही है बैंसे जी और अब इसका थोड़ा सा तंप्रेचर यहां कैसे भी करो कुछ किसमत की ह करती है जेकिन इसमें कुछ नहीं कह सकते भी दूद नहीं दिया जी जी इसने कई टाइम पहले बैंसे दूद दिखा रही है बैंस बिल्कुल और अब भी बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही है चीक है कोई बात नहीं है हमें जब आए परसो बिल्कुल नॉर्मल में ऐसे के बढ़ी थी जैसे बिल्कुल यह ऑगाली नहीं कर रही थी परसों नहीं पेल जय मकोई आप जब रहे दे रही है पिल्कुल इंडिया के purity जंब ले एंट कँ वह बिलगुल बिलगूल बिलगुल तो जी राजंदर सर आब आपके उपर फॉकस है समस्का डी जी तो यहां पे आई क्या कुछ सिखने को मिला क्या को सिखने को मिला एक बर वागार बता दे हैं तो उमीदे अच्छी होने होले हैं तो जो खिलाडी ना होगा कपड़े नहीं कोले रहे हैं जी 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 और काफी सारे भाई आई हैं कोई निजी विचार शुमिद भाई आप क्यों चुप रहे हो आजो ना चुप गया हुआ बता दे प्लीज क्या कुछ कहेंगे हर साल बचा दिलने हैं आप चम लेले हैं मेरे सामने दूदट तोले हैं अभी ब्हारा किलो से एक दम सोड़ा किलो पाणा तो यह चमतकार है हमारे सर है हर विलास जी एक दो दिन निकाले काफी कुछ सीखने को मिला सर बताई प्लीज तो किसान साथियों में सबसे यह कहना चाहूंगा कि हरा अदमी लाइब में नहीं जोड़ सकता जी और कहीं बारा ऐसा भी हो जाता बादें वीडियो दो खिलना और मालिके गर पर भी पहुंसकत है कि हमारी मजबूरी हमारे पस इतने पैसे नहीं है कि हम डेड़ या दो लाक या डाई लाक लेकर जाएं और बैस लेकर आएं मैं उनको किसान साथियों से करना चाहता हूं हमारा लाइब दखाने का यही मतलब है जो इन बैसों के मेल काफ है जिनको कटड़े बुल या जो गबन कराएं जो हमारे देश की जो नसल थी पासों की उसका सत्यानास ही सीले हुआ बहुत बढ़िया कि मैं अच्छी नसले का हूँ बहुत बढ़िया दिमाग के अंदर एक बात गूमती है कि अगली बार ब्यानी चाहिए बुल जो मर जी हो सही बात है मैं आप से कहना चाह से क्राउस कराइंगे जी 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 तो आके जो बच्चा आएगा जोका फीमेल आएगा मेल काफ आएगा दोनेों के अंदर समाज के अंदर समाज सेवा करोगी तलस बिल्कुल भी защ इंगे कि सीमन बेच जड़ेवाれた समाज सेवा कैसे करते हैं सहसे पहले शेह थ नहीं होती है ह जो हर्याणा और पंजाब खिलाडी माना जाता था यानि गेमों का पूरे वर्ड के अंदर रिकाउड है हर्याणा पंजाब के बिलकुल दूसरे स्टेटों से इतने खिलाडी नहीं आते तो दुबारा से हम देखना चाहते हैं कि हमारा जो यूथ है नसे की तरह से हटकर दूपाल की तरह जाम देना है ज्यादा कुछ ना कहता हुआ मेरा चैनल है किसान साथियों हर विलाज डैरी फार्म के नाते जी जी मैं वैसे पगड़ी भालता हूँ आज मैं किना पगड़ी के हूँ इसने साथ पहचाना पाई है एक बार तालिया बजा दो जी काफी अच् दूद नहीं तुलवा रहे हैं बिल्कुल नरेश बाई की थी रेशमा अपनी है नरेश बाई की है बिल्कुल सथल्कुल मनमै है लेकिन बोल करना वह भाइबात है करका दिखांज करांगे। तो मतला एक बहुत अच्छी सोच समाज के कल्यान के लिए जो काम है वो ये कर रहे हैं हमारे एक बुज़ूर्ग ताउजी और है नमश्कार ताउजी कैसे हो जी तो सबसे पहले आप आए काफी अच्छा लगा क्या कुछ कहेंगे सुक्वीर सर और नरेश भाई साब के बारे हाँ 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 हमारा तो सबसारा सेला कर दिया तो रात को थोड़ी सी मट तूटी लेकिन सुबह का दूद अच्छा निकल गया है इसका जो अभी बुल का जो कटडा है वो आप देखें कल एंडी डी भी जो टीम है वो आई थी यहाँ पे और डिरेक्टर से सीधे चंडीगड से आए हैं इनको टैग लगा के करके गए हैं समाज कल्यान के लिए जैसा कि नरेश सर और सुक्वीर सर की जो स्टेटमेंट थी इसको दिया जाएगा ताकि अच्छे सीमन्स और भी जो पशुपालिक हैं वो अपने घर पे यूज़ कर सकें जी जी सिर्फ और सिर्फ संस्टारी संस्था में आप इसको देना चाहेंगे उसी स्याथ से कोई दिकत नी अगर नरेश ने कहा है परीवी लेना चाहेंगे तो तो फादर साइड क्या कुछ है इसकी सुक्विश एम 466 का है अब की बार अनमोल रतन से प्रेगनेट बहुत बड़ी है जी ठीक है जी बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा जो शुब संदेश है वो तो जितने भी भाई इस वीडियो को देख पारे हैं सभी को मेरे तर अलके घरिया किसी बड़े डेरी फार्म पर तब तक के लिए आप सब को मेरे नमशकार धन्यवाद जय जवान जय किसान